Hi guys, welcome back to my channel. आज आपके साथ मैं अपना ये मेकअप लुक शेयर करने वाली हूँ, जिसे आप किसी भी पार्टी फंक्शन के लिए इजीली क्रिएट कर सकते हो। मैंने बहुत ही सिंपल वे में इसे क्रिएट किया है, तो अगर आप बिगिनर हो डेफिनेटली एक बार ज़रूर ट्राई करना। तो सबसे पहले हम अपना टोनर यूज़ करेंगे। ये मेरा गुड वाइब्स का रोज़ ग्लो ट्रू टोनर है, मुझे काफ़ी अच्छा लगता है। वैसे आपके पास अगर कोई रोज़ वाटर हो तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। कोई ज़रूरी नहीं है कि मैंने जो भी प्रोडक्ट्स दिखाए ना आप सारे वही यूज़ करो। आपके पास जो भी प्रोडक्ट हो आप उसे यूज़ करो। सीरम उसके बाद नेक्स्ट हमें लगाना है। नेक्स्ट स्टेप जो होता है वो सीरम का होता है। तो मैंने यहाँ ममाअर्थ का ये सीरम लगाया है। इसे लेके अच्छे से फेस पे ब्लेंड कर लेंगे ताकि जो भी ड्राई स्किन वाले हैं ना उनको बहुत ज़्यादा ड्राई स्किन होती है तो प्रॉब्लम ना हो, तो सीरम हमेशा यूज़ आप ज़रूर करें। और नेक्स्ट मैंने मॉइस्चराइज़र यूज़ किया है। ये है निविया की मॉइस्चराइज़र, मुझे काफ़ी अच्छी लगती है। तो ये वीडियो मेरी पहले की है और इसे मैं पोस्ट अभी कर रही हूँ। तो क्या फ़र्क पड़ता है यार, कभी भी मेकअप करना हो तो मॉइस्चराइज़र जब आप विंटर में विंटर वाला मॉइस्चराइज़र यूज़ करो और समर में समर वाला, बट मॉइस्चराइज़र तो यूज़ करना ही है आपको, ठीक है। उसके बाद प्राइमर यूज़ करना, प्राइमर नहीं है तो एलोवेरा जेल यूज़ कर सकते हो। और नेक्स्ट मैंने यहाँ पे ये लैक्मे की सीसी क्रीम से ही अपने मेकअप किया है, इसीलिए मैंने कहा मैंने बहुत इजी वे में इसे क्रिएट किया है। तो सीसी क्रीम को लेके अच्छे से डैप डैप करते हुए देखो इसे मैंने पूरे फेस पे लगा लिया और उसके बाद अच्छे से ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से ब्लेंड कर लेंगे। तो कभी भी आप ना अपने हाथों को यूज़ मत करो आ, मतलब ब्लेंड करने के लिए। बहुत सारे लोग होते हैं ना कि ब्यूटी ब्लेंडर से कौन अभी यू आ, अपना फे फाउंडेशन या फिर सीसी क्रीम ब्लेंड करने जाए, ऐसा नहीं होता है। जब आप बहुत टाइम दोगे ना, थोड़ा सा टाइम दोगे तो वो बिल्कुल नेचुरल सा फिनिश लगेगा। मतलब आपको लगेगा कि हाँ आपकी स्किन जो है ना वो बिल्कुल नेचुरल सी है, ऊपर से बहुत ज़्यादा आपने कोई मेकअप नहीं लगा रखा है। सो नेक्स्ट मैंने यहाँ पे लिप बाम लगाया है। तो लिप बाम तो आप कभी भी यूज़ कर सकते हो। और ये है सीसी क्रीम जो है मैंने अपनी लगा ली। उसके बाद मैंने कंसीलर की बारी है, तो कंसीलर के लिए मैंने यहाँ पे यूज़ किया है ये एन वाई बे की कंसीलर है, मुझे काफ़ी अच्छी लगती है, लिक्विडी सी है। और कंसीलर जो भी आपके पास हो आप उसे यूज़ कर सकते हो। आईलिड पे मैंने भी इसे भी लगा लिया क्योंकि थोड़ा सा डार्क सर्कल जो होता है ना वो किसी को भी होता ही है हल्का फुल्का। तो अगर आप कंसीलर यूज़ करोगे तो डेफिनेटली जो है आपका जो डार्क सर्कल्स है या फिर डार्क स्पॉट्स है वो हाइड हो जाएंगे और मेकअप तभी अच्छा लगेगा। क्योंकि आप सोचोगे ना कि फाउंडेशन लगा लिया उसके बाद आपका मेकअप कंप्लीट हो गया, तो वैसा नहीं होता है। मतलब डार्क स्पॉट्स आप देखना दिखेंगे ही, डार्क सर्कल्स दिखते ही हैं। बहुत ज़्यादा फाउंडेशन लगा लेने से वो फेस भी बहुत अजीब सा दिखने लगता है। तो फिर फाउंडेशन लगाओ, फिर नेक्स्ट स्टेप जो होता है कंसीलर का, वो कंसीलर आप ज़रूर यूज़ करो और उसे अच्छे से ब्लेंड कर लेना ताकि वो आपके फेस पे नेचुरल सा फिनिश दे, है ना।
तो ये मैंने लगा के अच्छे से इसे ब्लेंड कर लिया और देखो आपको बिल्कुल मेरी नेचुरल स्किन लगेगी लगेगी नहीं कि मैंने कोई मेकअप लगा रखा है। उसके बाद उसे पाउडर से ज़रूर सेट कर लेना यार, नहीं तो फिर बहुत ज़्यादा स्वेटिंग हो, जिसको भी प्रॉब्लम होती है वो सारा मेकअप निकल जाएगा। तो ये मैंने आई एम्स्टर्डम का ये पाउडर यूज़ किया है, फेस पाउडर है। आपके पास जो भी हो, लैक्मे की हो या फिर किसी अदर ब्रांड की, तो आप यूज़ कर सकते हो। और अपने आईब्रोज़ को ज़रूर फिल करना गाइज़। आप मेकअप जब करते हो ना, मैंने बहुत सारे लोगों को देखा है क्या कि आप वो बहुत अच्छे से मेकअप करेंगे बट अपने आईब्रोज़ को फिल नहीं करते हैं, तो वो जो मेकअप होता है ना वो बिल्कुल अधूरा सा मेकअप लगता है। आप एक बार अपने आईब्रोज़ को फिल करके और मेकअप करके देखना, आपको आपका मेकअप खुद में ही कंप्लीट दिखेगा और खुद ही आपको आपका मेकअप बहुत अच्छा लगेगा। तो ये मैंने आईब्रोज़ को सेट कर लिया। और नेक्स्ट मेरे पास जो है ये है आई शेडो पैलेट। ये मैंने बहुत सारे वीडियोस में यूज़ किया है, बहुत सुपर पिगमेंटेड है गाइज़। और ये मैंने अमेज़ोन से लिया था। और उसके बाद इसे लेके आईलिड पे मैंने लगा लिया। ट्रांजिशन शेड है मेरा। मेरी जो कुर्ती है ना, मेरा जो सूट है वो फिरोज़ी कलर जिसे कहते हैं वो है। तो मैंने पहले ट्रांजिशन शेड लगाया है पिंक टाइप से, क्योंकि इसमें हल्का हल्का पिंक का भी वर्क था। और उसके बाद जो कलर से मिलता सा ब्लू कलर है ना, ब्लू ही कहेंगे ना इसे, ये डिफरेंट ब्लू है, तो वैसा मैंने लगा लिया अपने पूरे आईलिड पे। अच्छे से लेके उसे लगा लेंगे और ब्रश की हेल्प से थोड़ा सा ब्लेंड भी कर लेंगे, ताकि ना लगे नहीं कि आपने बहुत सारा आई शेडो जो है अपने आईज़ के ऊपर लगा रखा है। ये देखो, मतलब आईज़ लुक जो है ना आपका बिल्कुल कंप्लीट दिखेगा, बहुत खूबसूरत लगेगा। उसके बाद मैंने यहाँ पे आईलाइनर यूज़ की है, ये है लैक्मे की इंस्टा लाइनर। तो ये लाइनर भी मुझे बहुत अच्छी लगी, मैंने फ़र्स्ट टाइम ही यूज़ करी थी बट बहुत अच्छी है, काफ़ी हैंडी है और लिक्विडी सी है। बहुत बहुत ज़्यादा एक होता है ना, बहुत थिक लिक्विड होता है तो वो भी आपको यूज़ करने में प्रॉब्लम होता है, तो ये काफ़ी अच्छी सी है और स्मज प्रूफ है। उसके बाद मैंने यहाँ पे मस्करा यूज़ किया है, ये ब्लू हेवन का मस्करा है। और ब्लू हेवन की भी मस्करा जो आ रही है ना वो काफ़ी अच्छी है, मतलब ब्लू हेवन बहुत दिन से टिका हुआ है ब्रांड जो है, तो अगर इनका प्रोडक्ट अच्छा होता तभी तो ये है ना मार्केट में। उसके बाद मैंने यहाँ पे अपना ब्लश लगाया है। यार आप इतने खूबसूरत दिखोगे, उसके बाद आप ब्लश नहीं कर रहे हो तो वो तो बात नहीं बनती है ना। <laughs> तो नेक्स्ट मैंने यहाँ पे ब्लश लगाया है और ये स्विस ब्यूटी का पैलेट है, इसमें ब्लशर और हाइलाइटर दोनों है, बट मैंने हाइलाइटर के लिए ये यूज़ किया है। ये छोटू सा पैलेट है इनसाइट का, इतना सुपर पिगमेंटेड ये ब्लश है ना, सॉरी हाइलाइटर है ना यार, मतलब आप एक बार यूज़ करोगे ना आप इस बिल्कुल इसके फ़ैन हो जाओगे। कोई चंकी पार्टिकल्स नहीं है, बहुत चकमक से नहीं है। और उसके बाद लिपस्टिक लगाना ज़रूर लगाना, भूलना मत। लिपस्टिक मैंने लगाया है, ये एन वाई बे की लिपस्टिक है। मैंने वो इनसाइट का बताया ना आपको हाइलाइटर, अगर आप कोई अच्छा सा ढूंढ रहे हो ना तो आप इनसाइट का ये हाइलाइटर यूज़ करना।
बहुत बढ़िया है। उसके बाद अपने मेकअप को फिक्स ज़रूर कर लेना। सो, ये है मेरा फाइनल लुक। होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो मेक श्योर मेरे चैनल को ज़रूर SCBRIBE कर लेना, सब्सक्रिप्शन फ्री होता है, और इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट video में। Love you.